सब्सक्राइब करें महात्मा गेमर्स चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नोलोजी एंड गेमिग वीडियो सबसे पहरे देखने के लिए सबस्क्राइब करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल महात्मा गेमर्स में तम देल देखके तो आपको बताई पर दो कि आपको वीडियो में क्या देखने को मिलने वाता है तो भाई कुछ लोगों तो पता होगा कि जीटेफाइब खेलने के लिए आपके लैपटॉप के डेख्सटॉप में क्या का चीज होनी चाहिए पर भाई मैंने ये वीडियो उन लोगों के लिए बनाई है जिन लोगों नहीं पता सबसे पहले चीज कि हम इसे किस-किस विंडो में चला सकते हैं तो जीटेफाइब खेलने के लिए आपके लैपटॉप के डेक्स्टॉप में विंडो सेवन एट एट पॉइंट वन सिस्टी फॉर बीट में होनी चाहिए और जीटी फाइब की अच्छी परभामिस के लिए मिनिममम एट जी बिद्ध होना जुरूर दिया हार्डिस्क तो मिनिममम ठी हंट्रेट से आप वन टी भी तक कितनी भी ले शकते हैं तो बात आती है प्रोसेसर की प्रोसेसर को जाओन चाहिए तो प्रोसेसर इंटेल को द अबी एक चूस कर सकते हैं दोना ही बैस्ट है फिर बसता है ग्राफिक काड यह कह लिए वीड़ों आट तहां ग्राफिक काड्ण को रखिक काड़् कौन जोना चाहिए तो ग्राफिक काड़् है अन्वीडिया नैंताफंटी एटहंड एट इंडर जी वन जी भी यह एम डे HD 4871 GB दोनों में सब कोई सब्सक्राइब करते हैं तो आज की वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो पसंद नहीं तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें अगर आप चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें जल्दी बिलते हैं झाल